नमस्कार दोस्तों, Majha Technical चैनल में आप लोग का स्वागत है। आज इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आप एक वेबसाइट क्रिएटर्स हैं, आप अपने किसी भी नाम से अगर वेबसाइट को क्रिएट किए हुए हैं और वो वेबसाइट गूगल पे जो है सर्च लिस्ट में नहीं आ पा रहा है, तो उस स्थिति में उस क्रिएटर्स को क्या करना पड़ेगा ताकि उसका वेबसाइट जो है आसानी से सर्च लिस्ट में आ जाए, वो आज इस वीडियो में आप जानने वाले हैं। लेकिन सबसे पहले ये समझिए कि आखिर कोई भी वेबसाइट सर्च लिस्ट में क्यों नहीं आ पाता है, उसका फर्स्ट रीजन क्या है वो हम आपको बता देते हैं। तो काफ़ी सारे ऐसे क्रिएटर्स हैं जो ये गलती बार-बार जाके करते ही करते हैं। उस नाम को वो वहाँ पे परचेज करते हैं, वैसा डोमेन जाके परचेज कर लेते हैं जिससे मिलता जुलता काफ़ी सारा वेबसाइट जो है ऑलरेडी बना हुआ होता है। ध्यान रखिए, हमेशा जब भी आप कोई वेबसाइट क्रिएट कीजिए, जब भी आप वेबसाइट बनाइए तो एक यूनिक नेम लेकर बनाइए। उससे होता क्या है कि अगर आपके पास कोई यूनिक नेम होगा तो वो गूगल क्या, आप internet के किसी भी साइट पे जाके अगर आप सर्च करते हैं तो अगर यूनिक नाम होगा तो आसानी से सर्च लिस्ट में आ जाता है। लेकिन अगर आप किसी से मिलता जुलता नाम वहाँ पे कॉपी करेंगे, जैसे आज तक है और अगर आप कल तक रखने की कोशिश करेंगे तो हमेशा ध्यान रखिए आपका मेहनत ही वहाँ पे बेकार जाने वाला है, क्योंकि ऑलरेडी आज तक का इतना सारा साइट है, इतना सारा डाटा जो है internet पे डाला हुआ है कि उसी में आपका जो साइट है वो वहाँ पे गुम होकर रह जाएगा। इसलिए प्राइमरी काफ़ी सारे ऐसे क्रिएटर्स हैं जो यही गलती करते हैं कि किसी के कॉपी करने के चक्कर में, या फिर ये सोचते हैं कि चलिए हम किसी से मिलता जुलता नाम रख लेते हैं ताकि उसी के साथ साथ मेरा भी वेबसाइट जो है वो वहाँ पे डेवलप हो जाएगा। ऐसा गलती आपको बिल्कुल नहीं करना है। हमेशा ध्यान रखिए, आप जितना यूनिक नाम वहाँ पे रखेंगे वो आपका खुद का ब्रांड बन जाएगा। इसलिए काफ़ी सारे ऐसे क्रिएटर्स हैं जो वहाँ पे मिलता जुलता नाम रखने के चक्कर में जो है गलती कर लेते हैं। दूसरी बात, क्या अगर मिलता जुलता नाम रखते भी हैं तो वो सर्च लिस्ट में नहीं आ पाएगा? बिल्कुल ऐसा नहीं होगा, सर्च लिस्ट में जरूर आएगा, लेकिन उसके लिए वहाँ पे आपका टाइम जाने वाला है, टाइम काफ़ी ज़्यादा जाएगा। आप जितना वहाँ पे इंफॉर्मेशन अपने साइट पे वहाँ पे डाल सकते हैं उतना साइट डालिए। सबसे पहले वेबसाइट दो तरीके का होता है, ये दोनों आपको समझना पड़ेगा। एक वैसा वेबसाइट होता है जिसपे कोई कंपनी जो है पर्सनली अपने इंफॉर्मेशन के लिए उस वेबसाइट को क्रिएट करता है, जहां पे प्रतिदिन अपलोड करने का कोई भी वहां पे झंझट नहीं होता है। यानी कि मान लीजिए किसी कंपनी के बारे में वेबसाइट बनाना है तो एक बार उस नाम से वेबसाइट क्रिएट कर दिया गया, उस वेबसाइट का जो भी इंफॉर्मेशन है वो उस प्लेटफॉर्म पे जो है अपलोड कर दिया गया है, वहाँ पे क्रिएट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन कुछ ऐसा वेबसाइट होता है जहाँ पे प्रतिदिन आर्टिकल पोस्ट करना होता है, जैसे न्यूज साइट को ही आप देख लीजिए, या फिर इसके अलावा जो भी साइट पे है जहाँ पे प्रतिदिन वहाँ पे आर्टिकल आपको पोस्ट करना होता है। अगर इस तरीके का होगा तो वहाँ पे प्रतिदिन आप अपलोड कीजिए, अगर मिलता जुलता किसी से नाम है भी तब भी आपका साइट जो है सर्च लिस्ट में जरूर आएगा, लेकिन उसके लिए आपको काफ़ी ज़्यादा आर्टिकल जो है अपने वेबसाइट पे पोस्ट करना होगा।
तो दो गलती बिल्कुल मत कीजिए। एक तो यूनिक नाम अपना खुद का बनाइए, यूनिक नाम रहने से आसानी से सर्च लिस्ट में आ जाता है। दूसरी बात, काफ़ी सारे ऐसे क्रिएटर्स हैं जो वेबसाइट वहाँ पे क्रिएट तो कर लेते हैं, यानी कि डोमेन परचेज कर लेते हैं और उस वेबसाइट का एक लुक दे देते हैं, वेबसाइट का जो होम पेज होता है वो टोटल वहाँ पे क्रिएट कर लेते हैं और उसके बाद जाकर अपने वेबसाइट को गूगल पे जाकर सर्च करते हैं या फिर याहू पे जाकर सर्च करते हैं। ध्यान रखिए, जब आप वेबसाइट क्रिएट करते हैं तो ऐसा नहीं कि जब आप क्रिएट करेंगे तभी आपका वेबसाइट जो है internet पे सर्चलिस्ट में आना शुरू हो जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। आप कितना भी यूनिक नाम रख लीजिए, आप कितना भी बेहतर तरीके से आप अपने वेबसाइट को जो है वहाँ पे सजा दीजिए, उसको अपडेट होने में समय लगता ही लगता है। ऐसा नहीं कि मिलता जुलता नाम है या फिर यूनिक नाम है तो आसानी से सर्चलिस्ट में आ जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आपको अपने वेबसाइट को सर्चलिस्ट में लाने के लिए कम से कम आपको एक सप्ताह का इंतजार करना ही होगा। हाँ, ये जरूर है कि कुछ ऐसा वेबसाइट है जो दो से तीन दिन में सर्चलिस्ट में आ जाता है, लेकिन कोई भी वेबसाइट ऐसा नहीं है जिसको आप क्रिएट आज का आज किए, आज का आज उसका होम पेज जो है डेकोरेट कर दीजिए और गूगल पे जाकर सर्च कीजिए वो आ जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। क्योंकि किसी भी साइट को, किसी भी डोमेन को जो है गूगल पे वहाँ पे अपडेट होने में समय लगता है। इसलिए प्राइमरी आपको एक ही चीज़ पे फोकस करना है कि आप अपने वेबसाइट को वहाँ पे डेवलप कीजिए। काफ़ी सारे ऐसे क्रिएटर्स हैं जो इस टेंशन में आ जाते हैं और इसी टेंशन को लेकर जो है वहाँ पे बैठ जाते हैं कि आखिर उनका वेबसाइट सर्चलिस्ट में क्यों नहीं आ रहा है। आपको सर्चलिस्ट में लाने के लिए टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। जब आपका वेबसाइट वहाँ पे क्रिएट हो चुका है, बंद हो गया है, तो कभी ना कभी सर्चलिस्ट में आ ही जाएगा। आपको सिर्फ एक ही चीज़ एजेंडा वहाँ पे तैयार करना है कि आप जितना आर्टिकल हो सकता है उतना आर्टिकल आप अपने वेबसाइट पे पोस्ट कीजिए। अगर प्रतिदिन वहाँ पे अपडेट करने वाला वेबसाइट है तो, और सिर्फ आप एक वहाँ पे लुक के लिए आप वेबसाइट बनाए हुए हैं, सिर्फ आप अपने इन्फॉर्मेशन देने के लिए वहाँ पे वेबसाइट बनाए हुए हैं, तो आप सिर्फ उसमें अपडेट करते रहिए या फिर छोड़ दीजिए, 10 से 15 दिन में आपका वेबसाइट ऑटोमेटिक सर्चलिस्ट में आ जाएगा। लेकिन अगर प्रतिदिन अपडेट वाला है, कोई न्यूज का प्लेटफॉर्म है या फिर कोई भी ऐसा वेबसाइट आप क्रिएट किए हुए हैं जहां पे आप प्रतिदिन जाकर कुछ ना कुछ वहां पे पोस्ट करते हैं, तो आप सबसे पहले एक सप्ताह जो है बिल्कुल आप आंख बंद करके इंतजार कर लीजिए, क्योंकि कोई भी वेबसाइट क्रिएटर चाहे वो कितना भी यूनिक नाम रखता हो, उसको अपडेट होने में कम से कम एक सप्ताह का समय जाता ही जाता है। तो आप इस बात का टेंशन आप छोड़ दीजिए कि सर्चलिस्ट में आ रहा है या फिर नहीं आ रहा है। जैसे जैसे आपके वेबसाइट पे आर्टिकल का संख्या बढ़ते जाता है, वैसे वैसे जो आपका वेबसाइट है वो internet पे अपडेट होना शुरू हो जाता है। और जब आप देखेंगे एक सप्ताह के अंदर जाके आप गूगल पे सर्च करेंगे तो आपका वेबसाइट बड़े ही आसानी से सर्चलिस्ट में आ जाता है। तो सिर्फ दो ही चीज़ अपने माइंड में फिक्स करना है, एक यूनिक नाम रखिए। अब चलिए दूसरी बात, यूनिक नाम नहीं भी है और मान लीजिए हम किसी मिलता जुलता नाम से क्रिएट कर लिए हैं तो उस नाम को तो हम बदल नहीं सकते, तो बस आप एक ही एजेंडा वहाँ पे तैयार कीजिए कि जितना बेहतर हो सकता है या फिर जितना ज़्यादा हो सकता है उतना आप आर्टिकल पोस्ट कीजिए। आज नहीं तो कल आपका वेबसाइट जरूर सर्चलिस्ट में आ ही जाएगा।